पर कायम हूँ, कुछ दिन पहले जफरुल इसलाम ने विवादस पर ट्वीट किया था तो आपको बता दें, जफरुल इसलाम खान अपने रुख पर कायम है और उन्होंने खुद इस बात को कहा है, दिल्ली अल्प सिंग के आयोग के अध्यक्ष हैं, जफरुल इसलाम खान जो अपने रुख पर बने हुए है लेकिन बयान के समय को लेकर उन्होंने अफसोस जाहिर किया है उन्होंने काया कि मैंने अपना पिछले बयान वाला जो ट्वीट है, मोना डिलीट किया और ना ही माफी मांगी है मैं अब भी अपनी बात पर कायम हूँ, कुछ दिन पहले जफरुल इसलाम ने विवादिस पर ट्वीट किया था और उने साब तर पर काया है कि मैं अभी भी उस पर कायम हूं क्योंकि मैंने अपना ट्वीट नहीं हटाया